हालो एब्रिवान, विल्कॉम ब्याक टो मैं चैनल, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे एंब्रियोनिक इंडक्शन और और्गनाइजर की बारे में, तब से पहले देखी कि इंदक्शन क्या होता है, यानि की ऐसING factor है जिसकी से इंब्रियो की अंदर चीजे बनने के लिए, आजिक पूरा का पूरा एक ज्याइगोड से थीक है, ज्याइगोड मॉरूला से आपकी बननेगा ब्लास्टॉला थीक है, ब्लास्टॉला इन यह multiple cells यहां पर आपको दिखने को मिल रहा है तो ऐसा कौन सी कुछ cells रहते हैं जो कि instructions दे रहे हैं कि आपको यह चीज बनाना है ठीक है तो उसको कहीं सारे experiment है हम details में बात करेंगे लेकिन सबसे पहले कि induction करना क्या है आपको माले जी कोई induce करेगा कि आपके पास तो इतना चारे quality है parents जादा तो इंडूशर होते हैं आपको induce करते हैं आप बटा यह कर सकते हो यह कर सकते हो नहीं तो आपने माले जी हस्टल में रह रहे हो तो मुबाइल पे भी ग्यान देना मतलब कि मंतर फुमना स्टार्ट कर देंगे इसा भी कर सकते हैं तो इह होते हैं induce और आप लाइब के ठीके ना और कोई भी हो सकते हैं कुछ friend भी हो सकते हैं यादा तो parents और friends वही होते हैं ठीके आच्छा तो ऐसे sales की अंदर जब भी division हो रहा है कुछ group of sales ऐसे बनते हैं जो की induce करते हैं कि तुम e-structure बनाओ समझ रहो ना तो induction कैसे जैसे आपकी parents उनकी जो induce करने की तरीका होता है क्या होता है वो बात करेंगे आपको motivate करेंगे बात के थूँ समझ रहो ना इस तरीके से induction तो अब हम बात करेंगे the process of induction is a certain tissue in an embryo influences the development of other tissue is called embryonic inductions मतलब को वही embryo की कुछ cells और टीशू ऐसे होते हैं दूसरे cell को induce करते हैं कि तुम यह बन जाओ यह बन जाओ ठीक है तो उसको हम inductions कहते हैं यह तीज ए morphogenic event मतलब कि structure बनाने वाले event होता है embryonic tissue transmitted chemical stimulus जैसे आपको बोल रहे थी कि इसलिए यह तो आपका inducer हो जाएंगे यहां पर फैक्टरों कुछ release करें और आप लोगो हो गए हैं क्या आप receptor हो गए हैं आप receive करोगे उचीजों को उसकरने के बाद आप बन जाओगे researcher बनना है scientist बनना है DM बनना है कुछ भी बनना है आपको ठीक है तो इस तरीके से चीज़े आपकी यह चीज़े हो जाएगा कनभट हो जाएगा मतलब थोड़ा आना लेज़ी के साथ पढ़िए ताकि आप चीज़े समझ माएगा तो जैसे देखिए तो कोई भी मतलब कि इस प्रोसेस के लिए इंडुक्शन प्रोसेस के लिए क्या चाहिए और गनाजर चाहिए मतलब कि आपकी पैरेंट्स हो गए जो की मंदर फूंगते हैं ठीक है ना तो और गनाजर इटीज ऑल्सो कॉल्ल दे इंडूशर और इंडुक्टर तो हम उसको इंडुशर और इंडुक्टर कहेंगे इट कैन एक्जर्ट इंडुक्टिव इंफ्लूएंसेस उनसे इंडुक्टिव इंडुक्टिव इंफ्लूएंसेस निकलेगा तो जो इंडुक्टिव इंफ्लूएंसेस है ठीक है यह लो रेजल्ट समझभा है ना तो ही इंड़क्टर को हम और्गानाइजर कहते हैं और्गानाइजर की ऐसा समझे है कि कोई भी जैसे आपकी कलेज के अंदर आन्वल फांक्शन है कोई चिप गेस्ट को बुलाना है आपकी डिपार्टमेंट की जो हेड होते है ना कु कु और्गानाइजर कहें घॉंपर का पुरा मिटिंग को आरेंस करे और्गानाइजर फीट क कहन दो अब आपकी है embryonic induction and organizer दोने चीजों की बारे में हम बात करेंगे अब हम देखें कि types of embryonic inductions तो कहां से embryonic inductions आ रहा है उसके उपर दो तरीके embryonic inductions होता है एक endogenous induction एक exogenous induction जैसे कि और interactions की basis पर कैसी वो काम कर रहा है instructive interaction एक permissive interactions होता है सबसे पहले endogenous induction हम देखेंगे endo का मतलब क्या है अंधर से निकलेगा एसा tissue है जो जो भी उनकी signaling molecule release हो रहा है वो अपनी उनकी उपर ही काम करेगा ठीक है वो खुद ही inductive signal को release करेगा खुद के उपर action दिखाएगा और यह दूछ्रे cell को या और्गन को बन जाएगा ठीक है तो यह आपका organiser हो गया और्गनेजर से यह chemical molecule बन रहा है यहां से फिर यह जाके उपनी उपर ही आक्सन दिखा रही है उसके बाद self-differentiation होके organ बन रहा है तो उसको हम endogenous induction कहेंगे ठीक है तो endogenous signaling molecule या इवे क्याटर जो होता है molecule secreted by the cell and it is act upon the cell it is called endogenous और रहेगा exogenous एक inductor cells हो गया inductor group eco signaling molecule release करेगा vector release करेगा वह हो सकता है ओही embryo की दूसरे cell को क्या करेगा influence करेगा ठीक है motivate करेगा कि तुम यह organ बन जा दूसरे मतले कि same tissue difference same embryo differentiate करेगा tissue of the same embryo के यह भी हो सकता है ओहीं दूसरे embryo की ऐसा बाड की आप ले रहें ऑहीं बाड की दूसरे बाड की उपर दूसरे बाड की एंब्रियो के उपर आक्सन भी दिखा सकता है तो इसको हम homotypic exogenous inductions कहेंगे जब एक inductive cells, same embryo की दूसरे cells को, same embryo की दूसरे cells को induce कर रहा है हम उसको homotypic कहेंगे inductive cells different same species रहना जरी रही है लेकिन different organisms की embryo है उसको influence कर रहा है तो heterotypic exogenous induction हम कहेंगे, ठीक है, clear हुआ आपको exogenous and endogenous inductions की बारे में, फिर बात करेंगे instructive interactions instructive interactions का मतलब क्या है यह कुछ instructions दे रहा है कि तुम यह बन जाओ ठीक है, मालिजे cell A है cell B को यह instruction दे रहा है कि तुम मालिजे stomach बन जाओ ठीक है, जब cell A B के पास रहेगा, तभी यह stomach बनेगा मालिजे cell A नहीं है तो B अलग कुछ बन लेगा मालिजे liver बना देगा ठीक है, आप बोलोगे कि हम C को रख लेंगे ठीक है, वो भी और कुछ बन जाएगा समझ रहोना ऐसे होता है in this interaction, tissue gives instruction to commit specific pathway for development signal from inducing cell is necessary for initiating a new gene expression एक के रहना जरूरी है stomach बनाने के लिए इसलिए, एक organisms के अंदर आपको सारे चीजे एक एक दिखने को मिलता है ऐसा नहीं कि stomach 4-5 आपको दिखने को मिलेगा या liver 4-5 दिखने को मिलेगा ऐसा नहीं होता है, ठीक है तो इसलिए specific interactions की जरूरत है वो नहीं रहेगा, तो चीजे नहीं बनेगा ठीक है, और एक होता है permissive interaction, cell already decided है कि मुझे यह बनाना है बस उनको कुछ माहोल चाहिए इन बात, ठीक है इन दिस interaction, tissue provide a signal to an already committed tissue the respondent tissue contains all the potentials उनके बाद सारे potential है, यहां पर potential नहीं था उस cell नहीं था, तो वो नहीं बन रहा था निर ओनली तो environment that allow the expression of this threat तो यह था आपकी embryonic inductions की बारे में next हम बात करेंगे organizer की बारे में organizer क्या होता है, मैंसे जैसे आपको मैंने बात की कोई भी event को complete करने के लिए एक या दो आदमी की जरुरत होता है वो यह आदमी सारा का सारा event को क्या करेंगे, complete करेंगे उनकी आकोडिंग सारे चीज़े होगा तो जब embryonic development हो रहा था उसके दोरान Simmons and Mangolds, those scientists थे उन्होंने कुछ experiment कंड़ट किये और उन्होंने यहां से बताए उन्होंने आपकी amphibia की embryo की उपर experiment कंड़ट कर रहे थे क्योंकि amphibia करना थोड़ा आसान है उनका external fertilization होता है पानी के अंदर होता है तो इसलिए उनकी embryo के उपर experiment करना थोड़ा आसान है उन्होंने देखा कि कुछ group की cell ऐसे होता है जिसको हम दोर्साल लिप बैस्टोपोर कहते हैं दोर्साल बैस्टोपोर लिप कहते हैं यदि ओ यह रहता है पुरा का पुरा embryo बन जाएगा यह नहीं रहेगा तो embryo नहीं बनेगा शमझ रहो ना उनकी जो experiment था कुछ ऐसे था मैं अपका आसान language से समझा देती हूँ उसके बाद हम बात करेंगे मा लीजे यह एक embryo है उनका यह particular हिस्टा होता है dorsal lip blastopore blastopore lip ठीक है आच्छा फिर उन्हाने और एक आंपि भी आगे दूसरे embryo ले लिया तो यह embryo है उनका तो यह उनकी क्या रहेगा dorsal blastopore lip रहेगा ठीक है आच्छा फिर उन्हाने क्या किया इस embryo की dorsal lip blastopore लाके इधर सेट में इंट्रोडियूस किया ठीक है रुस्टर ब्लस्टर प्रोल लीब तो कुछ टाइम मतलब कि ग्रोध होने के बाद क्या मिला उनको दो इंब्रियों मिल गए ठीक है और ओ दोनों क्या थे आठास्ट थे ठीक है उनके पास सारे चीजे था लेकिन यह क्या है एक बेली पीस बनाय समझ भाया रहा है ना मतलब उनकी पूरा का पूरा प्रोसीजर एही था तो उसके बार में डिटेल्स बात करेंगे ठीक है आच्छा जैसे कि देखिए कि अहीं पर्टिकुलर टीशू इंफ्लून्सिस दा फॉर्मीशन ऑफ एम्ब्रेज कल्ड हम और्गानेजर उसका हम और कहेंगे सो 1924 में हांस पीमांच हैंड मांगोल्ड टुक एम्ब्रियों अफ एम्फिविया अट देयर गैस्ट्रोल स्टेज ठीक है फिन दोर्सलीप ब्लास्टोपर वाज रिमॉब्ड फ्रम दो दो एम्ब्रियों लिये थे जो की था ती टितनास अंटी क्रिस्टाटस ठीक दोर्सलीप बलास्टोपर जो होता है वो डेरिवर्टिव होता है और्गाजर के लिए उन्होंने ये चीज बताये थि फिर हम बात करेंगे डिफ्रेंड और्गानेजम्स की डॉसली ब्लास्टोपियर के नाम डिफ्रेंड डिफ्रेंड होता है जैसे नियोफिक्स सेंटर होता है सिग्नालिंग अर्थर डॉसली ब्लास्टोपर को सिग्नालिंग देने के लिए नियोफिक्स सेंटर पाया जाता है आंपिवया के अंदर चिक के अंदर ओही organizer की नाम होता है हैंसेंस नोड ठीक है अच्छा मामाल के case में हम उसको नोड कहते हैं के case में हम उसको sealed कहते हैं यहनिकि जो organizer की नियम इस particular organizer रहेगा यह influences करेगा कि तुम यहां पर इस्ट्रक्चर बना लो एक एक स्ट्रक्चर बनाओ ऐसे तरीके से बनाओ यह उनको influence करते हैं तो different organisms के case में यह अलग है देखे फ्रॉग के case में क्या होगा फ्रॉग की जो एग होत की जो फ्लोड होता है यह dark color की होता है और उनकी जो cytoplasm होता है वो भी दो zone में differentiate है एक बाहर की lower लेगा उसको हम cortical cytoplasm कहेंगे जो अंदर वाला होता है हम उसको inner cytoplasm कहेंगे अंदर में जो होता है ठीक है जब भी sperm entry करेगा जिस point में sperm entry करता है तो उसको हम बोलते हैं कि आपकी ventral side ठीक है यह ventral side रहेगा और उसकी opposite side जो होगा वो dorsal side होगा ठीक है आच्छा तो sporm entry करने के बाद क्या होता है उनकी sporm की nucleus के साथ सेंट्रियूल भी आता है उनकी सेंट्रियूल की बज़े से क्या होगा जरीजी cytoplasm होगा तो आप देख सकते हो ब्लाक कलर की कु थोड़ा tilted हो जाएगा इस तरीके से होने के बाद यहां पर बनता है एक gray color की क्यांकि pure dark था pure white था मालीजे अभी dark and white थोड़े बहुत mix हुआ तो थोड़ा color अलग आएगा उसको हम बोलते है gray crescent जो gray crescent होता है that is very important वही gray crescent से क्या होगा आपकी बनता है dorsal lip blastopore ठीक है इस d dorsal lip blastopore जो रहेगा that will give influences उहीं से आपको उनको influences मिलेगा कि किस तरीके से आउनको stress बनाना है ठीक है आच्छा उसके बाद आप देख सकते हो यहां पर क्या हुआ आप देख सकते हो कि यहां पर जो dorsal lip blastopore बन रहा था इस dorsal lip blastopore जो है that will give information मतलब कि इस particular हिस्सा में जो dors neural tissue कैसे बनेगा फिर पुड़ा का पुरा embryo बनने की बारे में उनने बताये थे उनकी यह कहना था कि यदि यह डिस्टो डोसल ली ब्लास्टो पेर को हम वहां से रिमूब कर देंगे तो यहां से नया embryo नहीं बन पाएगा उनने इस तरह के से experiment कंड़र्ट करके उसको बताय ठीक है आपको आज की वीडियो पसंद आ रहोगा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए आपकी दोस्त के साथ भी चैर कीजिए